नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। हिंदुस्तान में एंटी इंडिया पत्रकार, लॉबी, एनजीओ और ओपिनियन मेकर्स पे पैसे की बारिश होने वाली है, क्योंकि पाकिस्तान ने एक लॉबी हायर किया है। करोड़ों रुपए की बारिश होने वाली है मोदी के खिलाफ, हिंदुस्तान के खिलाफ। और यह खबर इसलिए जरूरी है क्योंकि अभी ब्रिक्स समिट के अंदर जैसे ही प्रधानमंत्री मोदी ने तुर्की और पाकिस्तान को ब्रिक्स में शामिल नहीं होने दिया और जिस हिसाब से एक डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट कश्मीर के अंदर काबिज हुई है, उससे हिंदुस्तान में रहने वाले गद्दारों और पाकिस्तान के दलालों की नींद उड़ी हुई है कि पूरी दुनिया में प्रधानमंत्री मोदी का जो असर है वो बढ़ता जा रहा है। तो कैसे इस असर को कम किया जाए? अमेरिका में सरकार भी बदलने वाली है, लग रहा है डोनाल्ड ट्रंप वापस राष्ट्रपति बनेंगे तो प्रधानमंत्री मोदी की ताकत और ज्यादा बढ़ जाएगी। तो ये जो खबर आ रही है आज, जब पाकिस्तान हिंदुस्तान की वजह से पूरी तरह से आइसोलेट हुआ है, या यूं कहें प्रधानमंत्री मोदी की वजह से, तो क्या इलाज किया जाए, उसके लिए यह खबर बड़ी जरूरी है कि आप इसको समझें। अचानक से लॉबी क्यों हायर किया गया, ये तो आपको बात समझ में आ गई, लेकिन खबर क्या आई? आज संडे गार्जियन ने स्टोरी छापी है। An Islamabad-based think tank affiliated with the National Security Division NSD, Government of Pakistan has engaged a Washington-based lobbying company for a staggering fee of 1.5 million US dollar. The NSD, which functions as the Secretariat of the National Security Committee NSC, is Pakistan's premier decision-making forum on national security. This is the first such process by the Pakistani government in more than one and a half years. पिछले डेढ़ साल से कोई लॉबिस्ट नहीं था, अचानक से जरूरत पड़ गई क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी लगातार उनका डंडा चल रहा है और पाकिस्तान को बड़ा दर्द हो रहा है।
डिटेल में बताऊंगा कि किस लॉबी को रखा गया है, उसके क्या-क्या कारनामे हुए हैं। लेकिन आप कभी सोचते होंगे कि ऐसी क्या बात होती है कि हिंदुस्तान में कुछ भी अच्छा होता है, मोदी कुछ भी अच्छा काम करते हैं, पूरी दुनिया में उसके खिलाफ निगेटिव रिपोर्टिंग ही होती है। ये माल का कमाल है। और अब जिस तरह के लॉबिस्ट को इन लोगों ने हायर किया है उसकी पुरानी कहानी है। कहानी यह है कि ये जो एफ सिक्सटीन जिसने दिलवाया, जो अमेरिका से हथियार जिसने दिलवाया, एक नॉन नेटो स्ट्रेटेजिक एलाई का एक जो रुतबा जो पाकिस्तान का था, अमेरिका के साथ अच्छे रिश्ते थे, उस तरह के लॉबी को हायर किया गया है। और यह मामला सिर्फ 1.5 मिलियन डॉलर का नहीं है, क्योंकि आगे मैं आपको बताऊंगा कि पैसे की किस तरह से बरसात होने वाली है, क्योंकि जो डॉक्यूमेंट्स जो बता रहा है वो अपने आप में एक अलग कहानी है। तो किसे हायर किया गया है? According to documents, Pakistan has engaged Team Eagle Consulting LLC and also subcontracted Hyperfocal Communication to improve US-Pakistani relation by reshaping the US public narrative about Pakistan and building relationship with current and future administration. ये कहने को पाकिस्तान का जो पब्लिक इमेज है, जो पाकिस्तान के जो नैरेटिव है, जो प्रधानमंत्री मोदी ने पूरी दुनिया में फैलाया है कि ये आतंकवाद की फैक्ट्री है, इसको कर्टेल करने के लिए, हिंदुस्तान के खिलाफ प्रपंच करने के लिए और आगे आने वाली जो सरकार है उसके साथ अच्छे रिश्ते हो जाएं, इसलिए ये दो फर्म के साथ इन लोगों ने करार किया है। Team Eagle leadership includes Stephen Payne, Brian Ettinger and Joseph Fleming. The firm also referred as Team Barkat. The other company assisting IPRI Hyperfocal, headquartered in Washington DC with offices in Houston, Brussels, Istanbul and Kuala Lumpur. तब कोई हिंदुस्तान का लीडर या पत्रकार इन सब जगहों पे जाए तो शक की सुई जो है आपकी घूम जानी चाहिए इन लोगों के ऊपर। इसमें जिन लोगों को लिया गया है उनकी जो कहानी है वो ये है कि ये रिपब्लिकन लॉबिस्ट हैं। बहुत सारे काले कारनामे इन लोगों ने किए हैं। ये जो स्टीफन पेन है, ये होमलैंड सिक्योरिटी कमेटी से इनको इस्तीफा देना पड़ा था क्योंकि पैसे का गड़बड़ झाला किया था जब बुश साहब राष्ट्रपति थे। तो खैर, क्यों लगाया गया है, क्या किया गया है, ये तो बात समझ में आ गई। बात जो मैंने कहा कि सिर्फ 1.5 मिलियन डॉलर की कहानी नहीं है, क्योंकि डॉक्यूमेंट्स कुछ और बता रहे हैं।
क्या कहानी आ रही है सामने? According to papers, an undisclosed amount of money is to be paid by US-based Pakistani American diaspora organizations for the services offered by lobbyist group, which involves specifically improving relationship between United States and Pakistan. मतलब पैसा सिर्फ करार में जितना हुआ है वही नहीं, पाकिस्तानी डायस्पोरा के नाम से इनके अलग-अलग कामों के लिए पैसे दिए जाएंगे। मतलब जो करार हुआ है वो पैसा, चूंकि वहां पे लॉबिंग एक लीगल काम है, दलाली पाकिस्तान अमेरिका में वो एक लीगल प्रोफेशन है, तो पैसे कुछ तो इधर से आएंगे और कुछ वहां जो आप काम करेंगे डे टू डे बेसिस के ऊपर, तो वो पाकिस्तानी डायस्पोरा मतलब आईएसआई अपने अलग-अलग एजेंट्स के जरिए आपको पैसे पहुंचाएगी वहां डायस्पोरा एनजीओ संगठन के नाम से। आगे क्या बताया जा रहा है? Media reports had shown the role of the Houston-based Pakistani American diaspora organizations covert anti-India campaign specifically during Howdy Modi event. Experts believe that such anti-India campaigns to increase on the US soil with the latest developments. अब एक कहानी आपको मैं बताता हूं। प्रधानमंत्री मोदी जब ट्रंप प्रेसिडेंट थे तो वहां ह्यूस्टन के अंदर हाउडी मोदी कार्यक्रम हुआ था। हम लोगों ने तो जो दिखाया गया वही हमने देखा टेलीविजन चैनल के ऊपर कि स्टेडियम खचाखच भरा हुआ था और अमेरिका के राष्ट्रपति को हाथ पकड़ के प्रधानमंत्री मोदी स्टेडियम में घुमा रहे थे। मोदी मोदी के नारे लग रहे थे। अब की बार ट्रंप सरकार, इस तरह के नारेबाजी हो रही थी, लेकिन स्टेडियम के बाहर कई सारे हिंदुस्तानी एनआरआई पाकिस्तानियों के साथ मिलके हजारों की संख्या में वहां विरोध प्रदर्शन कर रहे थे। ये कोवर्ट, ये मोदी के विरोध के नाम पे ये पूरा का पूरा वो आईएसआई ने ऑर्गेनाइज किया था। पैसे पाकिस्तान से गए थे और इसी तरह का कार्यक्रम अब कहीं और ज्यादा होने जा रहा है। कई सारे सवाल अब खड़े हो रहे हैं। अभी राहुल गांधी अमेरिका गए हुए थे, तो अमेरिका का कार्यक्रम 3 दिनों का था। 4 दिन पहले गए और कार्यक्रम खत्म होने के 6 दिन बाद वो भारत आए। वो अमेरिका में किससे मिले, कहां मिले, क्या किया, ये दुनिया नहीं जानती है। इससे सवाल पूछे जाएंगे कि जब पाकिस्तान हिंदुस्तान के खिलाफ इस तरह के काम में पूरी तरह से शामिल नजर आ रहा है, वहां पैसे देकर के हिंदुस्तान की इमेज, हिंदुस्तान की शक्ति और प्रधानमंत्री मोदी के ऊपर एक प्रपंच, एक प्रोपेगेंडा करना चाह रहा है, तो भाई हिंदुस्तान के विपक्ष के जो नेता हैं वो अचानक से इवोपरेट कर जाते हैं मीडिया की नजरों से, दुनिया की नजरों से, तो आखिर वो कर क्या रहे थे? यह भी एक सवाल है जिसका जवाब हमें जानने का अधिकार है। कहां मिले, किससे मिले, कई सारे सवाल खड़े हो रहे हैं, क्योंकि ये बाहर जाते हैं राहुल गांधी तो ये मदद मांगते हैं कि हिंदुस्तान में जो सरकार है प्रधानमंत्री मोदी को हटाने के लिए अमेरिका हमारी मदद करे, तो किस लॉबी से इनकी मुलाकात होती है? इनके नेता पाकिस्तान जाते हैं तो वहां कहते हैं कि आप हमारी मदद कीजिए मोदी को हराने में। इस तरह की चीजें ऑलरेडी हो चुकी है और इसलिए ये सवाल खड़ा करना जरूरी है। अब वहां काम क्या होता है? ये लॉबी जो होती है वो किस आधार पर किया जाता है? तो इंडिया को पहले सबक सिखाना जरूरी है। इस तरह की कहानी पहले भी आई है। गुलाम नबी फाई लोग भूल गए, और जो मैं कह रहा हूं कि हिंदुस्तान में एंटी इंडिया लॉबी जो काम कर रहा है, एंटी मोदी गैंग, उन पर पैसे की बारिश होने वाली है, ये बिना किसी आधार का मैं नहीं कह रहा। In 2011 the FBI arrested Syed Ghulam Nabi Fai, a US citizen of Kashmiri origin, on charges of secretly lobbying for the government of Pakistan seeking to influence decision made in the US regarding Kashmir conflict and receiving illegal funding totaling over $4 million from the Inter-Service Intelligence Agency of the Pakistani military. ISI से इन्होंने दो साल के अंदर चार मिलियन डॉलर लिया था। किस लिए? लॉबिंग करने के लिए। क्या काम करते थे वो? अब यहां से स्टोरी ट्विस्ट कर रही है। वो अमेरिका के अंदर वहां सेमिनार करते थे, पत्रकारों को बुलाते थे, हिंदुस्तान से भी बड़े-बड़े पत्रकार जाते थे। अभी बहुत सारे पत्रकार जो आजकल पहले टेलीविजन चैनलों में थे, अब जो वीडियो बनाते हैं यूट्यूब के अंदर, इनके गुरुजन सब थे।
बड़े बड़े नाम, इतने बड़े बड़े नाम, तो कोई टाइम्स ऑफ इंडिया का, तो कोई हिंदुस्तान टाइम्स का, ये सब बड़े बड़े ओहदे पे काम कर रहे लोग वो उसमें शामिल थे। सेमिनार किया जाता था तो ये हिंदुस्तान से लोग वहां जाते थे। पैसे कौन देता था? ये गुलाम नबी फाई देता था। वहां आर्टिकल लिखवाया जाता था पैसे देकर के, Washington Post, New York Times, ये तमाम वामपंथी अखबार, वो लॉबी, उनको पैसे दिए जाते थे। और तो और वहां जब सेमिनार होता था तो अभी ये जो गौतम नौलखा है और इस तरह के तमाम बड़े बड़े नाम और पॉलिटिकल लीडर्स, वो गुलाम नबी फाई के मेहमान होते थे। ये लोग हिंदुस्तान के खिलाफ, आप देखिए 370 के हटाने के बाद कैसे एक पूरी लॉबी को पेट में दर्द हुआ था। वो पेट का दर्द इसलिए था क्योंकि इनका माल रोकड़ा बंद हो गया। ये माल के लिए देश के साथ गद्दारी करने के लिए व्याकुल रहते हैं। तो गुलाम नबी फाई वहां पे सेमिनार करता था और हिंदुस्तान से लोग जाते थे। कोई ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट बताता है अपने आप को, कोई एडिटर होता था, तो कोई सोशल एक्टिविस्ट होता था, कोई पॉलिटिकल लीडर होता था, कोई जेएनयू का प्रोफेसर होता था। कई सारे प्रोफेसर्स वहां इस लॉबी में पकड़े गए। वो तो यूपीए की सरकार थी उस दौरान जब इसकी गिरफ्तारी हुई, इसका काला चेहरा दुनिया के सामने आया और उसके बाद इसे जेल भेजा गया। जेल में क्या हुआ आप सुनिए। Fai's passport has been surrendered to the court and he is currently under house arrest with strict security condition, including electronic monitoring via an ankle bracelet. Media report have revealed that Fai has reportedly confessed under interrogation to the charges. He was sentenced for 5 years. लगा हुआ है इलेक्ट्रॉनिक गैजेट एंकल पे कि कहीं भागे ना। ये आईएसआई का माल लेकर के वहां पे इन्फ्लुएंस करता था। इन्फ्लुएंस किस तरीके से? तो आर्टिकल लिख करके, सेमिनार करके, हिंदुस्तानियों को बुला करके। और हिंदुस्तान में ये मीर जाफरों की एक जो फौज खड़ी है वो वहां जाते थे और हिंदुस्तान के खिलाफ आवाज उठाते थे। आप देखिए, ऐसे नहीं लोग कहते हैं कि भाई कब्जे में है ये कन्हैया कुमार, फेमस वीडियो आप देखिए उसका कि हिंदुस्तान की सेना कश्मीर में जाकर के रेप करती है, हिंदुस्तान की सेना के खिलाफ, सरकार के खिलाफ, ये तमाम इस तरह की चीजें होती थी। अब चूंकि प्रधानमंत्री मोदी एक ग्लोबल लीडर हो गए हैं, जिनकी साख ऐसी हो गई कि एक झटके में तुर्की और Pakistan को ब्रिक्स में शामिल नहीं होने दिया। हर जगह से Pakistan फंसा हुआ नजर आ रहा है और कश्मीर का मुद्दा चूंकि वहां पे अब चुनाव भी हो गए और जो वहां का मुख्यमंत्री हैं उन्होंने 370 पे कह दिया कि भाई 370 को अभी हम कोई इशू नहीं बनाने जा रहे हैं, हम केंद्र के साथ, मोदी के साथ अच्छे रिश्ते बना करके यहाँ पे गवर्नेंस करेंगे। तो इनका पूरा प्लैंक खत्म हो गया। तो अब ये लोग प्रोपेगेंडा करने उतरे हैं, इसलिए सावधान हो जाइए। यह खबर हिंदुस्तान की सरकार के लिए चौंकाने वाली खबर है। हमारी एजेंसियों को भी चौकन्ना हो जाना चाहिए। इस तरह के तत्व, इस तरह के जंतु जो हिंदुस्तान में रह के हिंदुस्तान के खिलाफ प्रपंच रचते हैं, उस पर कड़ी नजर रखने की आवश्यकता है। आप देखते रहिए capital TV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।